हम बात कर रहे हैं CBC, यानी कि CBC कैसे देखते हैं। CBC देखने के लिए चार इंपॉर्टेंट बातें होती है। जैसे ही आपकी रिपोर्ट आती है तो चार इंपॉर्टेंट बातें हैं। सबसे पहली अपनी डब्ल्यूबीसी है, दूसरा अपना हीमोग्लोबिन है, इसके बाद में आरबीसी है और इसके बाद में प्लेटलेट है। ये चार रिपोर्ट CBC के अंदर देखी जाती है मुख्यतः। हम बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर जो इसकी जो रेंज है, यानी कि जो रेंज है चार हज़ार से यानी कि फोर थाउजेंड से इलेवन थाउजेंड के बीच में इसकी रेंज होती है किसकी, डब्ल्यूबीसी की। अगर ये रेंज इंक्रीज हो जाती है यानी कि मोर देन इलेवन थाउजेंड से ज़्यादा हो जाती है तो किसको इंडिकेट करती है, ये इंडिकेट करती है किसको, कि पेशेंट के अंदर इन्फ्लामेशन है। दूसरी बात, अगर हम एचबी की बात करें तो एचबी अगर नॉर्मल रेंज से कम है तो ये इंडिकेट करता है अनीमिया, यानी कि पेशेंट को अनीमिया की कंडीशन है। रेड ब्लड सेल की अगर कमी होती है तो ये भी इंडिकेट करता है अनीमिया की कंडीशन को। बात करें प्लेटलेट, तो प्लेटलेट की अगर कमी होती है तो कमी होती है तो ये इंडिकेट करता है किसको, ये इंडिकेट करता है जैसे वायरल फीवर या फिर और कोई प्लेटलेट की प्रॉब्लम हो, जैसे ऑटो इम्यून प्रॉब्लम हो, ITP, ITP idiopathic thrombocytopenia purpura, तो ऐसे कंडीशन को इंडिकेट करता है। तो मैं अब आपको बताने वाला हूँ विस्तार से कि क्या क्या कौन सी रिपोर्ट यानी कौन से वैल्यू किसको इंडिकेट करती है। तो देखते हैं दोस्तों, बात करें अपन, यानी कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर डब्ल्यूबीसी की, यानी कि ल्यूकोसाइट्स की। तो नॉर्मल नंबर 4500 टू 11000 पर माइक्रो डेसीलीटर के बीच में होता है। इंक्रीज यानी कि इनकी संख्या बढ़ती है तो ये इन्फेक्शन को इंडिकेट करती है। जैसे कि ये आपको यहाँ पे दिखाई दे रखा होगा यार, अगर इसकी संख्या बढ़ती है यानी कि मोर देन 11,000 होती है तो ये किसको इंडिकेट करती है, इन्फेक्शन को इंडिकेट करती है। लेकिन कुछ बीमारियां जैसे टाइफाइड में कभी-कभार कम हो जाती है, तो किसी पेशेंट को अगर टाइफाइड है तो उसकी कंडीशन में ये कभी-कभी कम हो जाती है। डिक्रीज इनकी संख्या की में कमी यानी कि डब्ल्यूबीसी की संख्या में कमी किस कंडीशन में हो सकती है, बोन मेरो सप्रेशन या फिर एंटी कैंसर मेडिसिन देने से, तथा बहुत अधिक इन्फेक्शन यानी कि सीवियर इन्फेक्शन की स्थिति में भी कमी हो सकती है। या तो बोन मेरो सप्रेशन हो या फिर सीवियर इन्फेक्शन हो, ऐसी स्थिति में कमी हो सकती है। डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट यानी कि हम प-, सबसे पहले तो हमने डब्ल्यूबीसी को कैलकुलेट कर दिया, लेकिन इसके अंदर जो डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट है जैसे कि न्यूट्रोफिल है, इवोसिनोफिल है, और मोनोसाइट और बासोफिल है। यानी कि ये इनकी डिफरेंशिएट ल्यूकोसाइट को काउंट यानी किस किस स्थिति में कौन कौन सी संख्या इंक्रीज होती है। हम बात करें यहाँ पर न्यूट्रोफिल की, तो न्यूट्रोफिल इनकी संख्या का बढ़ना निम्न को इंडिकेट करता है। यानी कि न्यूट्रोफिल्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, दे रहा होगा, ये न्यूट्रोफिल है, इनकी संख्या का बढ़ना किसको इंडिकेट करता है, तो ये इंडिकेट करता है जैसे इन्फ्लामेशन की कंडीशन हो, cigarette smoking, blood cancer, thyrotoxicosis, corticoid या कॉर्टिकॉइड स्टेरॉइड, यानी कॉर्टिकॉइड की थेरेपी चल रही हो तो इसी इस कंडीशन को ये इंडिकेट करता है। बात करें इनकी संख्या का घटना किन निम्न को इंडिकेट करता है। यदि कि न्यूट्रोफिल्स, जो न्यूट्रोफिल्स हैं उनकी संख्या अगर कम हो जाती है तो वो किसको इंडिकेट करता है, तो वो इंडिकेट करता है बोन मेरो सप्रेशन या मेडिकेशन का साइड इफेक्ट या वायरल संक्रमण या गंभीर जीवाणु का संक्रमण, या तो वायरल संक्रमण हो या फिर गंभीर जीवाणु का संक्रमण हो, इसको इंडिकेट करता है। कौन करता है, यानी कि न्यूट्रोफिल्स की संख्या में कमी हो जाना। नॉर्मल जो ये होती है कितनी होती है, फोर्टी से फोर्टी से सेवेंटी फाइव परसेंट या फिर फिफ्टी से सेवेंटी फाइव परसेंट के बीच में होती है। यदि अगर इनकी संख्या कम आती है तो ये इंडिकेट करता है कि सीवियर इन्फेक्शन हो गया है या फिर वायरल का संक्रमण है। बात करें अपन लिम्फोसाइट, नॉर्मल रेंज यानी कि जो लिम्फोसाइट की नॉर्मल रेंज होती है वो कितनी होती है, बीस से चालीस प्रतिशत। इनकी संख्या का बढ़ना निम्न को इंडिकेट करता है वायरल संक्रमण, यानी कि जो लिम्फोसाइट है जैसे कि वायरल संक्रमण, ईबीवी या फिर सीएमवी, एचआईवी के संक्रमण हो, मोनोन्यूक्लियोसिस, ल्यूकेमिया, लिम्फोमा, यानी कि जैसे ब्लड कैंसर है तो वैसी स्थिति में भी कि, किसका यानी कि लिम्फोसाइट का वैल्यू बढ़ जाता है, या फिर कोई भी वायरल इन्फेक्शन है वैसे स्थिति में भी क्या होता है, लिम्फोसाइट का लेवल बढ़ जाता है। बात करें इनकी डिक्रीज यानी कि इनकी संख्या किन स्थिति में कम हो जाती है, तो इनकी जो संख्या है medication side effect, auto immune disorder, या तो मेडिकेशन के साइड इफेक्ट हो या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हो, ऐसी कंडीशन में इनकी संख्या क्या हो जाती है, कम हो जाती है। बात करें हम मोनोसाइट की, तो नॉर्मल रेंज कितनी होती है मोनोसाइट की, टू से टेन परसेंट होती है। इनकी संख्या का बढ़ना निम्न को इंडिकेट करता है, यानी कि मोनोसाइट की संख्या किस किस स्थिति में बढ़ जाती है, गर्भावस्था, ट्यूबरक्लोसिस और सिफिलिस, यानी कि गर्भावस्था हो, ट्यूबरक्लोसिस और सिफिलिस हो, ऐसी कंडीशन में क्या होता है, मोनोसाइट की संख्या बढ़ जाती है। इनकी संख्या डिक्रीज होना यानी कि इनकी संख्या का कम होना, एक्यूट इन्फेक्शन यानी एक्यूट इन्फेक्शन के अंदर इनकी संख्या में कमी आ जाती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, यानी कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ये पेशेंट वेल, ये यहाँ पर देख रहे हैं ये मोनोसाइट है, ये पेशेंट वैल्यू जीरो जीरो दिखा रहा है यहाँ पे। ये कितनी होती है, टू से टेन परसेंट इसकी रेंज होती है। तो ये ऐसे इनको यानी कि मोनोसाइट का अगर संख्या बढ़ती या घटती है तो किसको इंडिकेट करती है। बात करें अपन इओसिनोफिल, तो इओसिनोफिल ये इसे हम एलर्जिक सेल भी कह सकते हैं, यानी कि ये मोस्टली एलर्जिक सेल में बढ़ती है, यानी कि एलर्जिक स्थिति में ये बढ़ती है। बात करें इसकी नॉर्मल वैल्यू वन टू सिक्स परसेंट होती है। इंक्रीज इनकी संख्या का बढ़ना निम्न को इंडिकेट करता है। जैसा कि ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इनकी संख्या इओसिनोफिल की जो संख्या होती है वो किस किस स्थिति में बढ़ सकती है। इओसिनोफिल की संख्या पैरासाइट का इन्फेक्शन, यानी कि जो पैरासाइट है उसका इन्फेक्शन हो, पैरासाइट का इन्फेक्शन हो, ऐसी स्थिति में बढ़ सकती है। एलर्जिक अस्थमा, जिसे एलर्जिक अस्थमा हो, स्किन प्रॉब्लम, हाइपर सेंसिटिविटी या फंगल रिएक्शन और वेसिकुलाइटिस, यानी कि जो ब्लड वेसल्स का इन्फेक्शन है वैसी, यानी कि जो ब्लड वेसल्स है वैसी कंडीशन में भी ये बढ़ सकती है। पैरासाइट जैसे कि एस्करिस, एमोबिसिस, मतलब एस्करिस है ना, एस्करिस, इनका इन्फेक्शन हो जाना, यानी जो पैरासाइट है उनका इन्फेक्शन हो जाना, तो वैसी स्थिति में भी किसका बढ़ता है, इओसिनोफिल्स का लेवल बढ़ जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यानी कि डब्ल्यूबीसी मैंने आपको बता दिया, डब्ल्यूबीसी की संख्या अगर बढ़ती है तो किसको इंडिकेट करती है, वो वो इंडिकेट करती है इन्फेक्शन को, और घटती है तो किसको इंडिकेट करती है, वो सीवियर इन्फेक्शन को, या फिर मेडिकेशन की कोई, या कोई मेडिकेशन ले रहा है, या फिर बोन मेरो की प्रॉब्लम है। बात करें अपन न्यूट्रोफिल भी, न्यूट्रोफिल की मैंने आपको बता दिया है, लिम्फोसाइट का बता दिया है, ठीक है। यहाँ पे हमने बात कर लिया है इओसिनोफिल का। अब बात करते हैं अपन बेसोफिल का, तो बेसोफिल का इतना इम्पोर्टेंस यहाँ पर नहीं है, क्योंकि बेसोफिल जो सेल्स होती है वैसे भी हेपेरिन को रिलीज करती है। नेक्स्ट बात करेंगे अपन आरबीसी की। आरबीसी भी इसके अंदर देखी जाती है। नॉर्मल आरबीसी 4.2 से 5.80 मिलियन पर माइक्रोलीटर होती है, किसके अंदर, मेल के अंदर। फीमेल की अगर बात करें तो 3.80 से 5.20 यानी मिलियन माइक्रोलीटर होती है। इनकी संख्या में कमी, यानी कि आरबीसी की संख्या अगर इससे कम आ रही तो किसको इंडिकेट करती है, Anaemia, kidney failure, bone marrow depression, chronic inflammatory disease को इंडिकेट करती है। क्योंकि किडनी फेल्योर की बात करें अपन, यानी कि किडनी फेल्योर को इंडिकेट क्यों करती है? क्योंकि किडनी से क्या रिलीज होता है? इरिथ्रोपोइटिन। जो इरिथ्रोपोइटिन होता है वो होता है, क्या होता है? आरबीसी की आरबीसी को सिंथेसिस में काम आता है। बात करें इनकी संख्या में अधिकता, यानी कि जो आरबीसी की संख्या इससे ज़्यादा हो जाना किसको इंडिकेट करता है? पल्मोनरी डिजीज, यानी कि या तो कोई लंग्स की कोई डिजीज हो या स्मोकिंग, रीनल, रीनल ट्यूमर, क्योंकि अगर रीनल में ट्यूमर होगा तो इरिथ्रोपोइटिन ज़्यादा बनेगा, उससे आरबीसी की संख्या ज़्यादा हो सकती है। डिहाइड्रेशन, यानी कि डिहाइड्रेशन की कंडीशन में भी आरबीसी की संख्या ज़्यादा हो सकती है। तो यानी कि पल्मोनरी डिजीज़ के अंदर आरबीसी ज़्यादा क्यों आएगा? क्योंकि ऑक्सीजन की ज़्यादा डिमांड बढ़ेगी ले जाने के लिए बॉडी के लिए, तो आरबीसी की संख्या ज़्यादा बढ़ेगी कंपनसेटरी मैकेनिज्म में। नेक्स्ट बात करते हैं अपन हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन की बात करें तो मेल के अंदर 13 टू 17.5 ग्राम पर डीएल होता है और फीमेल के अंदर 11.5 टू 15.5 ग्राम पर डीएल होता है। फीमेल के अंदर लोअर क्यों होता है? क्योंकि फीमेल के अंदर मोस्टली मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर, जो मोस्टली मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर क्या होता है कि हर महीने ब्लड लॉस होता है, इसलिए फीमेल के अंदर हीमोग्लोबिन का लेवल थोड़ा कम होता है। बात करें अपन यहाँ पर तो नॉर्मल जो लेवल है हीमोग्लोबिन का 10 ग्राम पर डीएल से अगर कम है तो वो अनीमिया को इंडिकेट करता है। यानी कि जो डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन है उसके अनुसार अगर 10 ग्राम पर डीएल से कम है तो वो किसको इंडिकेट करता है? वो अनीमिया को इंडिकेट करता है। हीमोग्लोबिन का लेवल यदि नॉर्मल रेंज से अधिक है तो ये फ्लोविंग डिजीज़ को इंडिकेट करता है। यदि कि नॉर्मल लेवल से अधिक है, यानी कि यहाँ पर 18 है या फिर 20 है, तो ये किसको इंडिकेट करता है? जैसे क्रॉनिक हाइपोक्सिया हो, यानी कि सीओपीडी, ठीक है, हार्ट डिजीज हो, हाई एल्टीट्यूड यानी अधिक ऊंचाई पर रहने वाले लोग हों, elevated erythropoietin due to malignancy, यानी कि इरिथ्रोपोइटिन यानी कि ड्यू टू मैलिग्नेंसी, जैसे कि किडनी के अंदर मैलिग्नेंसी की बीमारी हो, तो ऐसी कंडीशन में हीमोग्लोबिन का लेवल अधिक पाया जाता है। बात करें अपन एमसीवी, यानी कि एमसीवी का मतलब होता है मीन कैप्सुलर वॉल्यूम, और ये इसका जो नॉर्मल वैल्यू होता है वो होता है 80 से 100, ठीक है, तो यानी कि 80 से 100 के बीच में इसका नॉर्मल वैल्यू होता है। एमसीवी क्या, क्या, क्या इंडिकेट करता है?
एमसीवी रक्त के नमूने में लाल कोशिकाओं यानी कि इरिथ्रोसाइट यानी कि आरबीसी के औसत आकार का वर्णन करता है, यानी कि औसत आकार का वर्णन करता है, यानी कि आरबीसी का कैसा स्ट्रक्चर है, इसको कौन इंडिकेट करता है? एमसीवी यानी स्मॉल। अगर 78% से बिलो है, 78% से बिलो है तो उसे कहेंगे अपन माइक्रोसाइटिक। इसका नॉर्मल रेंज कितना होता है? 80 से 100 होता है। अगर 78% से कम है तो उसे कहेंगे अपन माइक्रोसाइटिक, यानी कि माइक्रोसाइटिक यानी कि आयरन की कमी हो सकती है बॉडी में, थैलेसीमिया या सिडरोब्लास्टिक अनीमिया हो सकता है। तो ये कंडीशन को इंडिकेट करता है अगर 78% से कम हो। बात करें अपन लार्ज यानी कि 96% से अधिक हो, यानी कि 96 से ज़्यादा हो, तो ये किसको इंडिकेट करता है? माइक्रोसाइटिक अनीमिया, यानी कि माइक्रोसाइटिक अनीमिया यानी कि फोलिक एसिड की डिफिशियंसी को। तो एच बी तो सिर्फ आपको इंडिकेट करेगा किसको? अनीमिया को, लेकिन इसको भी डिफरेंशिएट करने के लिए कि ये आयरन डिफिशियंसी एनीमिया है या फिर फोलिक डिफिशियं फोलिक एसिड या बी ट्वेल्व एसिड डिफिशियंसी अनीमिया है। तो यानी कि इसको इंडिकेट करने के लिए हम किसको देखेंगे फिर? एमसीवी को हम देखेंगे। यदि एमसीवी 78 से कम आ रहा है तो मतलब वो जो अनीमिया है, जो एचबी में हमने देखा है यानी हीमोग्लोबिन में देखा है, वो अनीमिया आयरन डिफिशियंसी का अनीमिया है। यदि एमसीवी 100 से अबव है या 96 से अबव हो तो वो किसको इंडिकेट करता है? वो इंडिकेट करता है फोलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी वाला अनीमिया है। बात करें अपन MCH mean corpuscular haemoglobin. MCH का मीन्स लाल रक्त कोशिकाओं में मौजूद हीमोग्लोबिन की औसत मात्रा को इंडिकेट करता है, यानी कि जो लाल रक्त कोशिकाएं यानी कि आरबीसी है उनके अंदर औसत हीमोग्लोबिन को इंडिकेट करता है कौन? एमसीएच। और इसका नॉर्मल वैल्यू होता है 27 टू 34 पीजी। बात करें अपन प्लेटलेट की, तो प्लेटलेट ये जो होती है इन्हें हम थ्रोम्बोसाइट के नाम से भी जानते हैं और ये रक्त के अंदर थक्का बनाने का काम करती है। प्लेटलेट का अधिक बढ़ना यानी कि प्लेटलेट नॉर्मल कितनी होती है? वन पॉइंट, ये होती है one point five lakh to four lakh के बीच में, यानी कि 1.5 लाख से 4 लाख के बीच में। यदि प्लेटलेट का बढ़ना यानी कि 4 लाख से अबोव होना, तो इस ये किसको इंडिकेट करता है? ड्यू टू इन्फ्लामेशन, ठीक है, यानी कि किसकी वजह से हो सकती है? इन्फ्लामेशन, यानी कि बॉडी में यदि इन्फ्लामेशन है तो वैसी कंडीशन में भी प्लेटलेट बढ़ सकती है। कम प्लेटलेट पाए जाते हैं, ठीक है।
कम प्लेटलेट पाए जाते हैं, यानी कम प्लेटलेट किस कंडीशन में पाए जाते हैं, तो जो कम प्लेट होते, कम प्लेटलेट होते हैं वो कौन सी कंडीशन में, जैसे कि एस्प्रिन का साइड इफेक्ट हो, यानी कि आपका डेढ़ लाख से अगर कम, कम प्लेटलेट है तो किसको इंडिकेट करता है, या तो पेशेंट कोई ड्रग ले रहा हो, या पेशेंट को कोई ऑटो इम्यून डिजीज है, या फिर डेंगू या वायरल इन्फेक्शन उसको इंडिकेट करता है। यानी कि आपने देखा होगा डेंगू में सबसे ज़्यादा जो कम होती है वो क्या होती है, वो होती है प्लेटलेट कम होती है। जब ये प्लेटलेट बीस हज़ार से कम हो जाती है तो पेशेंट को एक्टिव ब्लीडिंग होने के चांसेस बन जाते हैं। तो आप रिपोर्ट देखना सीख गए होंगे, आप यहाँ से रिपोर्ट देख सकते हैं। यानी कि हम बात कर रहे थे, आप सबसे पहले देखेंगे डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी अगर बढ़ा हुआ है तो किसको इंडिकेट करेगा, वो इंडिकेट करेगा इन्फेक्शन को। यदि घटा हुआ है तो वो इंडिकेट करेगा सीवियर इन्फेक्शन को या फिर मे बी टाइफाइड को, क्योंकि टाइफाइड की कंडीशन में पहले बढ़ती है फिर बाद में घटने लग जाती है। कौन, डब्ल्यूबीसी। बात करें अपन न्यूट्रोफिल्स की, तो न्यूट्रोफिल्स का मैंने आपको बता दिया है, न्यूट्रोफिल्स किसको इंडिकेट करता है, ये भी इन्फेक्शन को इंडिकेट करता है। लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट अगर ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो ये हो सकता है वायरल इन्फेक्शन हो या फिर यानी कि या फिर या फिर कोई ब्लड कैंसर को इंडिकेट करता है। यहाँ पे बात करें इओसिनोफिल, मैंने आपको बता दिया है इओसिनोफिल अगर बढ़ा हुआ है तो ये इंडिकेट करेगा कि पेशेंट को कोई एलर्जिक प्रॉब्लम है। हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन इंडिकेट करेगा कि पेशेंट को अनीमिया है, ठीक है। इसके बाद में बात करें अपन रेड ब्लड सेल काउंट, अगर ये कम है तो ये भी इंडिकेट करेगा कि पेशेंट को अनीमिया है। अगर ज़्यादा बढ़ी हुई रेड ब्लड सेल आ रही है तो पेशेंट को यह भी इंडिकेट करेगा कि या कि या तो पेशेंट को कोई पल्मोनरी डिजीज़ हो या फिर पेशेंट को किडनी का कोई मैलिग्नेंसी या फिर ट्यूमर हो या फिर हाई एटीट्यूड पे पेशेंट रह रहा हो। इसके बारे में बात करें अपन, यहाँ पर मीन कैप्सुलर ये भी इंडिकेट करेगा। जैसा कि यहाँ पर आप, मैं दिखा सकता हूँ आपको कि यहाँ पर इस रिपोर्ट के अंदर मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पर 10.6 यानी कि 10.6 आ रहा है, यानी कि ये इंडिकेट कर रहा है किसको, स्लाइटली अनीमिया को, ठीक है। यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है किसको, स्लाइटली एनीमिया को। और ये अनीमिया कौन सा है, तो यहाँ पर हम देखेंगे एमसीवी, मीन कैप्सुलर वॉल्यूम। तो मीन कैप्सुलर वॉल्यूम 96 से अबोव जा रहा है, तो यानी कि ये है folic acid deficiency plus B twelve deficiency anaemia, या इसे अपन ऐसे भी कह सकते हैं मैक्रोसाइटिक अनीमिया, यानी कि मैक्रोसाइटिक अनीमिया है। प्लेटलेट यहाँ पर नॉर्मल रेंज में है, तो आप ऐसे CBC ki report को देख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।
वेलकम दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और आप बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। थैंक यू दोस्तों।